आज की जो मेरी लंच रेसिपी है, लंच बॉक्स, बहुत ही आसान और सिंपल है और उतना ही हेल्दी भी है। बहुत कम टाइम में मैंने तैयार किया हुआ है, वो भी आप लोगों की डिमांड पे मुझे कमेंट्स आ रहे थे कि थोड़ा डिफरेंट कुछ रेसिपी और शेयर करिए। तो मैंने आज के लंच बॉक्स में बनाया है पालक आलू बैंगन मिक्स, बहुत बढ़िया लगता है। इसके साथ मैंने तवा पराठा बनाया है, सिंपल वाला पराठा जो होता है, और इसके साथ सबसे हेल्दी रायता, मखाने का रायता जो बहुत कम टाइम में बन गया है और उतना ही यम्मी लगता है। बनाना बहुत ही आसान है। चलिए फिर इसकी शुरुआत करते हैं। मैंने शाम को ही पालक को धुल के साफ़ करके काट के उसको जाली वाले बर्तन में रख दिया था फ्रिज में, ताकि सुबह उसमें कुछ करना ना पड़े। और मैंने फ्रिज से उसको निकाल लिया है और इसमें डालने के लिए पहले मैंने तड़का तैयार किया है, जैसे कि बारीक बारीक लहसुन को काट लिया है, हरी मिर्ची और एक प्याज, इसको बारीक करके रख दिया है। इसमें डालेंगे हम आलू और बैंगन। तो एक बैंगन मैंने लिया है, चार से पाँच मैंने आलू लिया हुआ है। जब ये मिक्स करके जब ये सब्ज़ी बन के आता है तो बहुत ही बढ़िया लगता है और पराठे के साथ बहुत अच्छा लगता है। तो इसीलिए मैंने आज इसको सिंपल तवा पराठा के साथ बनाया है लंच के लिए। तो सबसे पहले बैंगन को ऐसे ही रफली चॉप कर देंगे, छोटे बड़े पीसेस का नहीं देखना है तो बहुत जल्दी गल जाते हैं, क्योंकि पालक जो है पानी छोड़ देता है, उसके साथ ही साथ ही पक जाते हैं। तो जैसे मैंने बैंगन को कट किया है वैसे ही आलू को भी काट लेंगे। तो आलू को मैंने ऐसे धुल के रखा था, इसको छील लेंगे। छीलने के बाद से इसे एक बार और साफ़ कर लेंगे और पालक के जैसे कि छोटे-छोटे पीसेज हैं, बैंगन के भी छोटे-छोटे पीसेज हैं, वैसे ही आलू के भी पीसेज करके तैयार कर लेते हैं। लेकिन पालक जो है मैंने अलग रखा हुआ है और बैंगन के साथ ही आलू को रखना है, तो पानी में ही रखें, नहीं तो फिर ये काले पड़ जाएंगे। तो अब सब्जियां तो हमारी कट चुकी हैं, अब आ जाते हैं गैस की तरफ। तो सबसे पहले एक कढ़ाई रखेंगे और उसमें तेल को गरम कर लेंगे। तो तेल ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि पालक के साथ तेल बहुत कम जाता है, क्योंकि पानी छोड़ देता है। तो तेल उसी हिसाब से डालेंगे, तो लगभग एक से दो चम्मच ही सरसों का तेल अच्छे से पहले गरम कर लेंगे। तेल को हाई फ्लेम पे गरम करें। जैसे ही गरम हो जाएगा गैस को स्लो कर देंगे और इसमें डालेंगे थोड़ा सा हींग और थोड़ा सा साबुत जीरा और इसे हल्का सा चटकने देंगे। जैसे ही चटकने लगे तो यहीं पे हम डाल देंगे जो हमने बारीक करके रखा हुआ है, जैसे कि प्याज है और लहसुन की कलियां हैं। हरी मिर्ची को मैं ऐसे ही डालती हूँ, जैसे बीच से इसको चीरा लगा लिया वैसे ही डाल देती हूँ। और यहीं पे थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जो कलर लेके आएगा, तीखा बिल्कुल भी नहीं होगा। तो आप तीखा अगर करना हो तो हरी मिर्ची का इस्तेमाल करें। इसे हल्का सा भून लेंगे। जैसे ही ये बढ़िया सा भुन जाएगा तो सबसे पहले जो हमने पानी में रखा हुआ है आलू और बैंगन, सबसे पहले वो डालेंगे और इसके ऊपर से जो हमने पालक रखा हुआ है वो ऐसे ही लगा देंगे। तो एक तरह से अच्छे से इसके ऊपर दबा के ऐसे ही बिछा देंगे।
अभी इसे कुछ भी नहीं करना है, इसको चलाएँगे नहीं, इसे ऐसे ही मीडियम फ्लेम पे ढक के छोड़ेंगे कुछ मिनट के लिए। जैसे ही लगेगा कि थोड़ा ये कम हो गया है और पालक जो है पानी छोड़ दिया है, तब इसका ढक्कन उठाएँगे और चलाएँगे। इससे क्या होगा, अंदर अंदर से ना थोड़ा सा ये जो सब्जियाँ हैं पकने में भी थोड़ा टाइम कम लेता है और बहुत बढ़िया सा मिक्स हो जाता है। और पता चलता है कि कितने हमें मसाले और नमक ऐड करने हैं, क्योंकि सब्ज़ी डालते समय बहुत ज़्यादा हो जाता है तो फिर मसाले जो है ज़्यादा और कम हो जाते हैं। तो अब यहीं पे डाल देंगे मसाले। तो मसाले में मैंने थोड़ा सा धनिया पाउडर डाला है, थोड़ा सा गरम मसाला और स्वाद के हिसाब से नमक ले लेंगे। एक टमाटर को बारीक करके मैंने डाला हुआ है। अब इसे हमें धीमे फ्लेम पे पकाना है जब तक कि ये गल ना जाए। तो अच्छे से धीमे धीमे उसे पकने देते हैं, बीच में एक से दो बारी चलाएँगे और अब बना लेते हैं मज़ेदार सा हेल्दी सा रायता मखाने का। मखाने का रायता बनाने के लिए कोई भी एक पैन को गरम करेंगे, जैसे ही गर्म हो जाएगा इसे फ्लेम को जो है धीमा रखेंगे और एक चम्मच घी डाल के उसको गरम कर लेते हैं। और इसमें एक छोटा चम्मच मैंने साबुत जीरा डाला है, जैसे ही चटकने लगा है वैसे ही जो हमारे मखाने हैं वो डाल देंगे। तो मखाने को एक बार आप देख लें कि मखाने जो है फ्रेश हैं कि नहीं, तो मैंने ऐसे ही पहले चेक कर लिया था, फिर इसको खड़े ही डाल दिया था। हल्का सा इसके ऊपर नमक डालेंगे और इसको ऐसे ही हिला के बढ़िया सा हमें रोस्ट करना है, बहुत ही क्रिस्पी सा। तो बीच में एक दो बार मैंने इसे चला दिया था और ऐसे पैन को हिलाते ही मैंने इसको अच्छे से रोस्ट कर लिया है। बहुत बढ़िया सा हमें रोस्ट करना है, तभी जो है रायता बहुत बढ़िया सा मज़ेदार सा बन के आएगा। तो मखाने तो रोस्ट हो चुका है, अब दही को बहुत बढ़िया सा पहले फेंट लेंगे। अब यहीं पे हम डाल देंगे थोड़ा सा भुना जीरा पाउडर, थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा चाट मसाला और स्वाद के हिसाब से जो हम सादा नमक खाते हैं वो। तो नमक ध्यान से डालें ताकि ये बहुत नमक तेज़ ना हो। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके बाद से जो हमने मखाने को रोस्ट किया हुआ है उसको डाल देंगे, क्योंकि इसमें भुना हुआ जीरा है साबुत, तो भी बहुत बढ़िया सा टेक्सचर लेके आएगा। अब इसे बहुत हल्के हाथों से मिक्स करेंगे दही के साथ और इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे। थोड़ी सी हरी धनिया भी बारीक करके डालेंगे ताकि मखाने में बहुत बढ़िया सा फ्लेवर आ जाए। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब ये हमारा मखाने का रायता जो है तैयार हो गया है। अब इसे सर्व कर देते हैं। तो इसके ऊपर से हम क्या करेंगे, थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, जो देख के बहुत अच्छा लगता है, एकदम लुक इसका ना चेंज हो जाता है। और हरी धनिया जो है बारीक कटी हुई मैंने थोड़ी सी रखी हुई थी, तो वो हल्का सा स्प्रिंकल कर देंगे। तो इसका जो पूरा टेक्सचर और फ्लेवर एकदम चेंज हो गया। तो कितना मज़ेदार लग रहा है, कितने कम टाइम में हेल्दी सा मज़ेदार सा रायता बन के तैयार हो गया है।
और अब आ जाते हैं सब्ज़ी की तरफ़। मैंने धीमे किया हुआ था गैस को, दो बार चलाया था। तो यहाँ पे अब चेक कर लेंगे कि आलू जो है वो पूरे पक चुके हैं कि नहीं। तो आलू एकदम से पक चुके हैं तो क्या है फ्लेम को हाई कर देंगे, क्योंकि सब्ज़ियाँ जो हमारी हैं इसमें गल चुकी हैं। अब इसका जो पानी है वो हमें सुखाना है तो हाई फ्लेम करके इसको छोड़ देंगे और ढक्कन अब हटा देंगे। बीच में एक दो बारी चलाएँगे ताकि जले भी नहीं और पानी बहुत बढ़िया से सूख जाएगा इसका। और दूसरे साइड में तवा चढ़ा देते हैं और इस पर बना लेते हैं पराठा। तो तवा पराठा जो है ऐसे ही पहले गोल सा रोटी बना लेंगे, उसमें कोई भी घी या ऑयल लगाएँगे, फिर उसको अच्छे से फोल्ड करके पराठा की तरह इसको बेल लेंगे और तवा पे डालेंगे। गैस को मीडियम करके दोनों साइड से हमें हल्के पहले इसको सेक लेना है ताकि कच्चा ना रहे। फिर से पलट के जब इस पर हम घी या बटर लगाएँगे तो हाई फ्लेम कर देंगे। तो पराठा जो है बहुत बढ़िया सा एकदम करारे सा बन के आता है। और एक तरफ़ से मैंने सब्ज़ी भी को भी ऐसे देख रही थी ताकि वो जले नहीं। तो पराठा भी इधर बन के तैयार हो गया है। फिर से एक बार सब्ज़ी को चेक कर लेते हैं। पानी जो है पूरा इसका सूख गया है, पानी बिल्कुल भी नहीं है। तो अब आप यहाँ पे टेक्सचर देखेंगे तो ये हमारी जो सब्ज़ी है मिक्स आलू, बैंगन, टमाटर तो ये बन के तैयार हो गया है। तो गैस को मैंने ऑफ़ कर दिया है। अब फटाफट से लगा लेते हैं, टिफ़िन को पैक कर देते हैं। तो मैंने सब्ज़ी को भी लगा दिया है, फिर से रायता भी सर्व कर दिया है और एक साइड में पराठे मैंने ऐसे ही फॉइल पेपर में लगा दिया है और सैलेड आप कुछ भी रख सकते हैं अपने पसंद के हिसाब से। तो मैंने मूली और गाजर रखा हुआ है आज के सैलेड में। नमक कहीं भी नहीं डालेंगे यहाँ पे ऊपर से। बाद में सलाद खाते समय अगर नमक की ज़रूरत पड़े तो वो आप नमक इस्तेमाल करें, क्योंकि सलाद काटने के बाद से आप उस पर नमक नहीं डालें। तो हमारा तो लंच बॉक्स तैयार हो गया है।
तो आज मैंने बनाया है बहुत ही हेल्दी मखाने का रायता और पालक, आलू, बैंगन एक साथ मिक्स करके उसके साथ सैलेड है, मूली, गाजर जिसमें नमक नहीं डाला है मैंने। और आज मैंने ये देसी घी में पराठे बनाए हैं। थोड़ा मैंने चेंज किया है और एक तरह से हेल्दी भी है। तो आज का जो मेरा लंच है, टिफ़िन रेसिपी टोटली अलग है, थोड़ा सा डिफरेंट है और हेल्दी का हेल्दी भी है। मुझे कमेंट्स आ रहे थे कि आप जो टिफ़िन की रेसिपी है और हेल्दी तरीके से शेयर करिए। तो मैंने सोचा कि मखाने का रायता बहुत हेल्दी होता है और अभी तो पालक बहुत बढ़िया से आ रहे हैं तो उसके साग जो हम बनाते हैं तो आलू और पालक, बैंगन, टमाटर मिक्स करके बहुत अच्छा लगता है। और सबसे बढ़िया कि टाइम बहुत कम लगा, मैंने रात में ही इसको सब कट की तैयारी करके रख दिया था पालक को। तो सुबह फटाफट से बस आलू और बैंगन को काटा और फटाफट से चढ़ा दिया। और रायता बनने में तो वैसे ही दो से तीन मिनट लगते हैं। तो अगर आज हेल्दी टिफ़िन का रेसिपी आपको पसंद आया हो तो आप भी ट्राई कर लीजिएगा। मुझे कमेंट्स के ज़रिए बताइएगा कि अगली रेसिपी कौन सी होनी चाहिए, मैं वो बनाऊँगी। और वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आप नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हम मिलते रहें। मिलते हैं और मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। Thank you.